सुप्रभात जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि आज सुरच्छी सनिवार कारिकम के तहट सीत लहर से बचने के उपाई बच्चों को बताना है उन्हें अवेर करना है उद्क्रमित माधमिक विद्याले मोचारिम बोध गया पिहार से आए बच्चों से जानते हैं कि सीत लहर से आपड़े हो जाएं विपीन कुमार थोरा तेज बोलेंगे बताएं कि ठंड से हम कैसे बचे और क्या क्या हमें करना चाहिए अच्छा से पैरों में चमडे के जूते पारने चाहिए इससे बीभी नो पारने चाहिए बचने, ठंड से बचने के बचने के बहुत अच्छा जवाब, इनके लिए तालियां बजाएं सब लों, बैट जाईए, चलिए और कुछ बच्चे से हम पूछते हैं कि ठंड से बचने के क्या अपाई होने चाहिए, आप खड़े हो जाईए, आपका क्या नाम हुआ, मेरा न बचने के लिए, उसके लिए हमको कौन सा कपड़े पहने चाहिए, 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 उ टोपी आता है और मफलर आता है बहुत अच्छा बहुत सुन्दर जवाब इनके लिए भी तालिया बजाईए देगे ये बच्चे कितने सांदार जवाब दे रहे हैं आए कुछ गल्स के तरफ से भी हम कुछ बच्चों से पूछते हैं कि ठंड से बचने के लिए क्या-क्या ह चाहिए अच्छा मास्क लगाके बाहर निकलना चाहिए वेरी गूड जैसा कि अभी अभी न्यूज है कि कोरोना का वेरियंट जो है फिर से सर उठाने लगा है तो बहुत अच्छा इनका एक सुझाव है कि हमें मास्क भी पहनना चाहिए इनके लिए ताली बजा दीजिए चाहिए और कुछ बच्चों से हम लेते हैं मैं चाहूंगा पीछे वाले बच्चे से ले जवाब चलिए आप खरे हो जाएए आपका क्या नाम हुआ गुडिया कुमारी गुडिया आप थोड़ा तेज बोलेंगी गुडिया आप बताएए कि ठंड से बचने के लिए हमको क्या क्या करने चाहिए वेरी गुड इनके लिए भी ताली बजा देजिए अच्छा अब ये बताएए कि और कोई है जो अपने मन से बोलना चाहते है अभी तक तो मैंने कहा कि इनको इनको अभी तो आप बोलना चाहते हैं आपका नाम क्या हुआ साक्षी आप बताएए कि ठंड से हमको बचने के लिए क्या क्या करना चाहिए ठंड से बचने के लिए हमें गर्म कपड़े पहने चाहिए और संदूली मातर में धूप लेना चाहिए गर्म खाना खाना चाहिए ठंडा हो वी जाए तो उसको गर्म करके खाना चाहिए अपने कालों को हमें से ढखना रहना चाहिए और जादर खंड लगे तो रजायोड के स अच्छा चलिए इन्होंने दो डिफरेंट जवाब दिया कि हमें धूप कावी सेवन करना चाहिए कुछ अलग इनका अंसर था इनके लिए जोड़दार तालीब जाते हैं और कोई वाइस के तरफ से कोई कोई ऐसे हैं जो जो चाहते हैं कि हम कुछ अलग बोलें कुछ अलग इनके पास चाहें गल्स में भी कुछ अलग जवाब देना है तो बिल्कुल सही बताइए आपका नाम मेरा नाम की आत्मारी है और मैं थंड से बचने के लिए कुछ थोड़े बहुत उपाईवर तानर जा रही हैं वेरी कुड बताईए जैसे कि हमें सुबह उठकर हमेंसा जाते हैं तो हाथ तौलिय में अच्छी से पोश कर किसी को टैच महीं करना है थंडे हाथो से और फिल्ट और आप जला सकते हैं कोई बच्चा वह पहले का जो कौपी रख हमें रफ है उसको आप जलाकर हाथ भी तापुते हैं और फिर खुद को कर सकते हैं और सुबस्वत आते हैं तो सौक्त जूद्दे पहन कर जाना चाहिए और जैकेट भी डालना चाहिए और टोपी तो हमेशा पहनना चाहिए और फिर इनके जवाब में ये आया कि आग भी तापने चाहिए इनके लिए भी जोड़दार तालित बहुत सुंदर आप लोगों ने आज सीत लहर औ ठंड से बचने के उपाय के बारे में खुद से बताया और मुझे बहुत खुशी है कि आने वाले समय में चुकि ठंड में अब धिरे-दिरे बढ़ोतरी हो रही है तो आने वाले समय में हम लोग और कोशिश करेंगे कि कपड़े पहन करके आएं और टोपियां पहन करके आपको हमेशा ध्यान रखने की जरूरत है क्योंकि ठंड में अक्सर सरदी खासी ये काफी जादा होता है तो हमें गर्म दूद के साथ हल्दी डाल करके रात को सोते समय लेना चाहिए ज़दी आप चाय पीते हैं तो चाय में थोरी सी काली मिर्च है ना तौरा सा तुलसी ये स जो होता है हाउस या ओपन जो ग्राउंड है या कहीं ओपन में आप बैठे हुए हैं जहां कुला सब कुछ है वहां से हावा का प्रविश ज़्यादा हो रहा है तो ऐसी स्थिति में आपको ऐसे जगह जाना चाहिए जहां पे हावा का दबाब कम रहे है या हावा का आना ज हुए जा रहा है उसको रोकने का प्रियास करें क्योंकि सीट लहर में हवा भी ज्यादा तिर्च चलता है ठंड लग सकती है ठंड लगता है तो पैरालेसिस अटैक भी हो सकता है, बॉडी मुव्मेंट कमजोर हो जाता है, तो इन सभी चीज़ों से हमें बचने की जरुवत है, और विशेश रूप से ठंड में गरम पानी का भी सेवन करना चाहिए, गरम पानी का आप सेवन करेंगे तो आपका गला भी हमेशा फिट रहेगा, ठीक रहेगा, किया गया था, तो कहीं ने कहीं उन चीज़ों का सेवन हमें सर्दी के दिनों में करना चाहिए, तो चलिए, आप लोगों ने बहुत अच्छा जवाब दिया, और काफी अच्छा लगा, आज आप लोग ने सीत लहर से बजने के उपाई के बारे में जानने की कोशिश की, ज